नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग suchna ka adhikar adhiniyam 2005 के तहत यदि आयोग में किसी कारणवश त्रुटिपूर्ण आवेदन दे दिए हैं या कोई कमी हो तो उसे पुनः सुधार कर किस प्रकार दायर करेंगे, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर लें तथा उपयोगी लगे तो एक दूसरे को शेयर अवश्य करेंगे तथा एक लाइक अवश्य करेंगे। मैंने एक बिहार राज्य सूचना आयोग में एक शिकायतवाद दायर किया था, जिसमें कुछ त्रुटिपूर्ण रह गई थी किसी कारण और कुछ आयोग के किसी कर्मी के द्वारा गलत काउंटर पर आवेदन जमा हो गया था, जिसके कारण मेरे आवेदन को वापस कर दिया गया था और उसमें suchna ka adhikar adhiniyam 2005 की धारा 19 के अंतर्गत दायर द्वितीय अपील आवेदन त्रुटिपूर्ण होने के कारण जो है आवेदन को वापस कर दिया था और डायरी संख्या दिया गया था, जिसमें मुझे इसका सुधार कर 30 दिनों के अंदर पुनः शिकायतवाद दायर या द्वितीय अपील दायर कर सकने का आदेश प्राप्त हुआ था, जिसका मैं पुनः त्रुटि को ठीक कर, त्रुटि का निवारण कर पुनः आयोग में शिकायतवाद दायर किया है। आप लोगों के साथ भी यदि इस प्रकार का कोई बात हो तो आप लोग भी पुनः शिकायतवाद या द्वितीय अपील दायर कर सकते हैं। तो चलिए आप लोग देखें, मैंने पुनः इसे इधर ही 22 जून को ही पुनः शिकायतवाद दायर करके आयोग से आया है। सत्यमेव जयते। सेवा में श्रीमान राज्य मुख्य सूचना आयुक्त, सूचना भवन, पटना 15। तो आप लोग अपने अपने राज्य से संबंधित मुख्य राज्य सूचना आयुक्त के नाम से ही आवेदन देंगे, क्योंकि अधिकांश शिकायतवाद दायर राज्य मुख्य सूचना आयुक्त के नाम से ही दिया जाता है। विषय डायरी संख्या इतना में त्रुटियों का निराकरण कर पुनः धारा 18(1 के तहत शिकायतवाद दायर करने के संबंध में लोक सूचना पदाधिकारी जिसके खिलाफ शिकायत है, जिसके भी खिलाफ आप शिकायत किए हुए होंगे या करना चाहते हैं, उस लोक सूचना पदाधिकारी का नाम, पदनाम, पूरा पता, विभाग का कार्यालय का पूरा पता सहित पिन कोड सहित लिखेंगे। महोदय, मैंने प्रपत्र को द्वारा दिनांक 18/7/2021 को रजिस्ट्री डाक संख्या इतना से आवेदन भेजा, लेकिन ससमय कार्रवाई नहीं की गई। संपर्क करने पर बदसलूकी की गई एवं डांट फटकार कर भगा दिया गया।
मैंने धारा टू जे वन के तहत आदेश पारित किए गए अभिलेख की जांच हेतु तिथि, समय एवं स्थान निश्चित करने का अनुरोध भी किया था, लेकिन लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा पत्रांक इतना दिनांक इतना से दिनांक इकतीस आठ इक्कीस को रजिस्टर डाक संख्या इतना से मुझे पत्र प्रेषित किया, जो मुझे दिनांक चार नौ दो हज़ार इक्कीस को प्राप्त हुआ, जिसमें अभिलेख निरीक्षण हेतु दिनांक एक नौ दो हज़ार इक्कीस समय दस बजकर तीस मिनट पूर्वाह्न रखा गया था। इस संबंध में मैं कहना चाहता हूं कि जब मुझे दिनांक चार नौ दो हज़ार इक्कीस को पत्र प्राप्त हुआ तो मैं दिनांक एक नौ दो हज़ार इक्कीस को ही कैसे अभिलेख निरीक्षण हेतु जा सकता था। भेजे गए डाक के रसीद की ऑनलाइन स्टेटस की छायाप्रति संलग्न है। इसमें लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा जानबूझकर ऐसा किया गया था, आप लोग इस बात को समझ लें। मैंने धारा टू जे वन के तहत एक अभिलेख का निरीक्षण हेतु तिथि, समय और स्थान की मांग किया था, जिसमें D C L R Udakishunganj Madhepura द्वारा जानबूझकर मुझे पत्र लेट से प्रेषित किया और उसमें दिनांक पहले का ही अंकित कर दिया गया था। जैसे मुझे अट्ठाईस आठ दो हज़ार इक्कीस को पत्र उन्होंने बनाया और इकतीस आठ इक्कीस को हमको रजिस्ट्री डाक से भेजा और एक नौ को ही उन्होंने जांच का समय रख दिया, लेकिन मुझे पत्र चार नौ दो हज़ार इक्कीस को प्राप्त हुआ। तो इससे साफ जाहिर होता है कि उन्होंने जानबूझकर ऐसा किया जिससे कि मैं समय पर अभिलेख निरीक्षण हेतु न जा सकूं और उनके द्वारा किए गए भ्रष्टाचार का खुलासा न हो सके। इसलिए आपके साथ भी इस तरह की कोई घटना होती है तो आप लोग भी धारा अठारह एक के तहत अवश्य शिकायत बात दायर करेंगे। लोक सूचना अधिकारी द्वारा यह जानबूझकर मुझे प्रताड़ित एवं परेशान किया गया है, जिससे साफ जाहिर होता है कि लोक सूचना अधिकारी अपने कार्य समय नहीं करते एवं अपने कर्तव्य से हीन मालूम पड़ते हैं। अतः श्रीमान से सादर निवेदन है कि यथाशीघ्र उक्त कार्यालय में मुझे अभिलेख निरीक्षण हेतु तिथि, समय तथा स्थान निर्धारित निर्धारित किए जाने के निर्देश दिया जाए तथा लोक सूचना पदाधिकारी के खिलाफ धारा बीस एक के तहत आर्थिक दंड लगाया जाए एवं बीस दो के तहत अनुशासनिक कार्रवाई हेतु सिफारिश भी किया जाए एवं मुझे हुए आर्थिक क्षति के लिए धारा उन्नीस आठ बी के तहत मुआवजा भी दिलाने की कृपा की जाए। हस्ताक्षर, अपना पूरा नाम, पता यहाँ लिख देंगे। इधर प्रपत्र को और शुल्क की जो भी आप भेजे हैं लोक सूचना पदाधिकारी को, उसकी अभिप्रमाणित छाया प्रति अवश्य लगाकर भेजेंगे। और बिहार राज्य सूचना अधिकार सॉरी आयोग में एक नया इधर लागू कर दिया गया है नियम कि जो भी शिकायत बात दायर करेंगे या द्वितीय अपील करेंगे वो अपना चार पता साफ अक्षरों में या टाइप करवाकर अवश्य संलग्न कर देंगे तथा स्व घोषणा पत्र भी अवश्य लगाएंगे। जय हिंद।